अपने बुदेल खंड मैं बड़े हो गए दिगुईई अपने अरी अपने बुदेल खंड मैं बड़े हो गए दिगुईई अपने बोनेले खंड माईया बड़े बड़े हो गएरी गुईया चत्रकूट ती रथ है पावन भुनीता चत्रकूट ती रथ है पावन भुनीता जहां रहे आकर के राम लखन सीता ये उनके सेवक हैं और मैं ये कहता हूँ दावे के साथ के इन से बड़ा सेवक तीनों लोकों में उनका कोई नहीं है अगर उनको आवतार नाब हो होतो तो ये भी पैदाना होते धरती परे ये रोध आवतार है मगवान संकर के ग्यार में रोधार बेठे बट ब्रक्षन की छाईया बड़े बड़े हो गए दिगुईया अपने बुदेल खंड मईया बड़े बड़े हो गए दिगुईया रामायन लिख गए हैं महा कभी तुलसी जो भौसागर तर बेखा बना गए पुलसी जिने मिले जिने मिले तिर लोगी संग्या बड़े बड़े हो गए दिगुईया अपने बुदेल खंड मईया बड़े बड़े हो गए दिगुईया च्तम उर्चा तो जाता ही हो गए हब हमाई दीपक ने तो वहाँ अपना इस्टूडियो बना दिया क्योंकि राम राजा सरकार जो बेठे हैं ये पुखन च्छत्र में ही आये थे और ये तीसरा नंबर है इस गुंदेल खंड में धर्म के च्छत्र में कैसे हैं जा कोना और छोर और छा कहाओ वहां की लड़ई सरकार थी जन्होंने अंग्रेजों के चकर में पढ़कर महरानी लक्षमाई से युद्ध किया लेकिन महरानी लक्षमाई रहारी नहीं मैंने उनके बारे में ये पढ़ा था कि अभी उमरकुल 23 की थी मनुझ नहीं अउतारी थी हमको सीख सिखाने आई बन स्वतंतरता नारी थी दिखा गई पथ सिखा गई उसको जो सीख सिखानी थी खूब लड़ी मरदानी वो तो जहांसी बाली रही ऐसा नहीं कच्छा चार में पड़ा था आज तक कि आदे 64 साल का हूँ वो रहा महरानी लक्षिमाई और चार दोनों ही राजे थे उसमें चुंकि ये महराज छत्र साल ने बाजी राव पेश्वा को दिया दिया थी उसमें महराज छत्र साल से उनने जहांसी और ग्वालियर ये दोनों बाजी राव पेश्वा को दे दिये थे दत्तक पुत्र मानकर वो अपनी बिटिया की शादी कर दी थी वो उसी परिवार में महराणी लक्षिमाई बयाई थी अकुल 13 सा बर्स की उम्र थी जब साधी हो गई थी फिर इसलिए जाको ना और छोर और छा कहाओ ओ मधुकर की रानीने प्रभुखार जाओ ल्याई त्याहि जाम राजा खा कईया बड़े बड़े हो गई थी गुईयाँ अपने हुदेल खंड मैया बड़े बड़े हो गई थी गुईयाँ अपने हुदेल खंड मैया बड़े बड़े हो गई थी गुईयाँ झाल